कि यहाँ पे थ्री है, लेट ए बी और यानी कि एक तो ए सेट दिया हुआ आपको, बी सेट दिया हुआ, सी सेट दिया, आपको ये वाली चीज़ें क्या बोल रहा है कि ये आप फाइंड आउट करो, ठीक है। तो यहाँ से पहले तो आप, आपने यहाँ पे सेट तो अच्छी तरीके से पढ़ के हो, वहाँ पे आपने इंटरसेक्शन भी सही अच्छी ढंग से पढ़ा है, ठीक है। तो पहले हम इसका क्या करेंगे, इंटरसेक्शन निकालेंगे। इंटरसेक्शन से हमें क्या मिलेगा, एक सेट मिलेगा। उस सेट का क्या करेंगे, एक के साथ क्या कराएंगे, Cartesian Product निकालेंगे, वही अपना आंसर होगा, ठीक है। तो आई होप पहला क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो अब चलते हैं अपने देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में। तो यहाँ से देखिएगा कि बी इंटरसेक्शन सी पहले फाइंड आउट करेंगे भाई। तो यहाँ से देखिएगा तो बी बराबर आपका क्या है भाई, तो बी है वो आपका है थ्री और फोर, और आपका सी क्या है, सी आपका है फोर और फाइव और सिक्स। अब यहाँ से क्या आएगा आपका बी इंटरसेक्शन सी क्या आएगा कि दोनों में कॉमन, भाई कॉमन एलिमेंट कौन सा है भाई, एक ही आया बस यहाँ पर, तो ये और ये, बस फोर ही इसका क्या है भाई कॉमन एलिमेंट है। अब फोर कॉमन एलिमेंट आ गया तो अब आपको पता है भाई, अब यहाँ से हम क्या करने वाले हैं कि क्रॉस और ये और बी इंटरसेक्शन सी। अब आपको पता है भाई ए की वैल्यू तो कितनी है यहाँ पे, ए सेट की वैल्यू कितनी है वन टू थ्री, और, और ये क्रॉस प्रोडक्ट किसके साथ है, देखिएगा क्रॉस प्रोडक्ट किसके साथ है भाई, ये फोर के साथ, फोर भी एक सेट है। अब मैंने आपको बताया था कि ये तीर कैसे लगेंगे, इधर लेफ्ट में तो लेफ्ट में बैठा हुआ है वन टू थ्री, और इधर राइट में कौन बैठा है फोर, तो वन आया इसके साथ लगा, फिर टू आएगा इसके साथ और थ्री आएगा इसके साथ, हो गया। तो यहाँ से देखिएगा कि इसका जो Cartesian Product जो आ रहे हैं वो क्या आ रहा है भाई कि ए क्रॉस बी है वो क्या है, वो आ रहा है वन का फोर के साथ, टू का फोर के साथ और थ्री का फोर के साथ, ये आ रहा है यहाँ तक, ठीक है आपकी बातें सब कुछ ये। तो इस प्रकार से हमारे पास क्या आता है भाई, ये क्वेश्चन सोल्व होता है और ये इसका क्या होगा आंसर होगा। अब सेकंड में देखिएगा कि क्या आपके लिए, सेकंड में पहले देखिएगा बीच में इंटरसेक्शन है, दोनों साइड देखिएगा कि क्या आपके लिए Cartesian Product है, है ना। तो पहले हम क्या करेंगे A cross B find out करेंगे, फिर हम A cross C find out करेंगे, दोनों में से कॉमन एलिमेंट उठा लेंगे, ठीक है, इतना काम करने वाले हैं। तो फर्स्टली हम क्या करते हैं भाई, ए क्रॉस बी देखने वाले हैं। तो यहाँ पे ए सेट कितना आपका वन टू थ्री है और क्रॉस है जो कि क्या है आपका, यहाँ पे बी साइड कितना है थ्री और फोर, और ए क्रॉस जो सी है वो क्या है आपका, ए क्रॉस सी क्या है, यानी कि ए कितना आपका यहाँ पे वन टू और थ्री, और यहाँ से कितना है भाई सी कितना आपका फाइव फोर सिक्स, ठीक है। अब इसके देखिएगा कि जो अपने पास ये रिप्रेजेंट कर दिया, पहले इसको नहीं लिखेंगे, पहले इसके Cartesian Product ही हम निकालने वाले हैं भाई, ठीक है। तो इसमें देखिएगा कि आपको पता है मैंने बोला कि यहाँ पे एक सेट बना दो इधर, ये कौन सी साइड का, लेफ्ट साइड का है, तो वन टू थ्री और यहाँ पे थ्री फोर। अब ये देखो तीर कितने मारेगा, दो, तो पहले इसको तीर लगाएगा तो ये वन थ्री आएगा, फिर वन फोर आएगा। इसी प्रकार देखिएगा कि टू इसको देगा, इसको देगा, तो इसके साथ में क्या आएगा भाई, टू किसको देगा, थ्री को देगा, और टू का तीर किसको लगेगा, फोर को। और यहाँ से देखिएगा तो थ्री का तीर किसको लगेगा, थ्री को, और थ्री का तीर किसको लगेगा, फोर को। ये आपके लिए पहला Cartesian Product आया ए क्रॉस बी का, ठीक है। तो अब देखिएगा सेकंड हम करते हैं भाई कौन सा, सेकंड जो अपने को दिया हुआ है भाई ए क्रॉस सी। अब ए क्रॉस सी के लिए देखिएगा कि ए, ए में कौन सा एलिमेंट्स है भाई, वन टू थ्री, ये एलिमेंट है। क्रॉस किसके साथ करना है, सी के साथ। अब सी में कौन सा एलिमेंट है भाई, देखते जाएगा, फाइव और सिक्स है, यानी आपको यही लगाना आना चाहिए, बस तीर मारने आने चाहिए, इधर के तीर इधर कैसे मारने अपने को। तो यहाँ से एक सेट बना, इधर ऐसा एक डब्बा बनाओ, इसके अंदर एलिमेंट लिखो, इसके अंदर फाइव और सिक्स लिखो, ठीक है। अब यहाँ से वन को बुलाओ, इसको बोलो आप तीर कितने मार सकते हो, तीन तीर मार सकता है, ठीक है। तो यहाँ से ए क्रॉस सी, और यहाँ पे देखिएगा कि वन कॉमा फोर, और यहाँ से वन कॉमा फाइव, और यहाँ से वन कॉमा सिक्स, आई बात समझ में। फिर टू को बुलाओ, टू बोला इसके साथ, इसके साथ ये क्या कर सकता है, तीर मार सकता है, मारा। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या आया, टू आएगा, फोर आएगा, टू आएगा, फाइव आएगा, टू आएगा, सिक्स आएगा, ठीक है। अब इसी में थ्री को बुलाओ तो थ्री का क्या आएगा, फोर आएगा, थ्री का क्या आएगा और फाइव आएगा, और थ्री का क्या आएगा, सिक्स आएगा। ये तो इस प्रकार से अपने पास देख लीजिएगा कि टोटल एलिमेंट्स आ चुके हैं ए क्रॉस सी के, ठीक है। और ये पूरा है यहाँ तक। अब इसमें देखिएगा कॉमन एलिमेंट्स अपने को A cross C intersection A cross A cross B intersection आपको क्या करना था, ए क्रॉस सी। अब इसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी थी भाई, ठीक है। अब इन दोनों में कॉमन देखिएगा कि कौन कौन सा एलिमेंट कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ से देखने बैठेंगे तो एक तो देखो कि आपको ये वाला दिख गया, ये कॉमन है आपका। फिर देखो कि वन थ्री कहाँ पे है क्या, यहाँ पे कॉमन, यहाँ पे वन थ्री तो है ही नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे टू थ्री, टू थ्री ये एक ये मिल गया आपको टू फोर, ये रहा आपका टू फोर, ठीक है। और आपको कौन कौन से मिलेंगे भाई, थ्री फोर भी मिल चुका है, और ये आपका थ्री फोर। और कोई है क्या यहाँ पे, वन थ्री कोई नहीं है। तो यहाँ से जो कॉमन एलिमेंट्स आए हैं वो कौन से आए, वन और एक आया टू थ्री एक आया, थ्री फोर, और देख लीजिएगा कि और भी कोई बच तो नहीं गया ना यहाँ पे, टू थ्री यहाँ पे है नहीं, थ्री थ्री भी यहाँ पे है नहीं, वन थ्री भी यहाँ पे नहीं है। तो ये अपना क्या होता है, ये सेकंड है वो भी कंप्लीट होता है, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट में भाई। अब इसी में देखिएगा कि क्या बी यूनियन सी पूछ रहा है और इसका क्या करा रहा है अपने को, Cartesian Product करा रहा है। इससे अगले में आपको A cross B A cross C का क्या पूछ रहा है, यूनियन पूछ रहा है, है ना। जो यहाँ पे अभी जो किया ना काम, अब की बार क्या करेंगे, यहाँ पे जो किया ना इस वाले में, बस आपको इसका क्या करना है, यहाँ पे यूनियन करना है। ये सारी की सारी डिटो कहानी ऐसी की ऐसी है भाई, जो कॉमन थे वो एक बार आ जाएंगे और सारे के सारे लिख देंगे, ठीक है। यह आपको घर पे करना है, ठीक है। अब अपने पास ये देखिएगा कि ए क्रॉस बी, तो पहले हम क्या करेंगे, बी, अब हम क्या करेंगे भाई, बी है, बी क्या है आपके पास में थ्री फोर है, और सी क्या है आपका फोर फाइव सिक्स, और यहाँ से क्या आएगा बी यूनियन सी, ठीक है। बी यूनियन सी का मतलब क्या आएगा थ्री फोर, और इस सेट का यूनियन भाई इसके साथ करो, तो इसमें क्या कर दो, सारे एलिमेंट लिख दो पहले तो थ्री फोर फाइव सिक्स और फोर आएगा यहाँ पे, ठीक है। फाइव फोर कितनी टाइम्स है, टू टाइम्स है, तो एक टाइम्स क्या हट जाएगा क्योंकि रिपीटिशन है वो कोई यानी अलाउ नहीं करता सेट के अंदर, तो फाइव सिक्स ये आपके पास में देखिएगा कि क्या आ गया, ठीक है। आगे बात समझ। अब देखिएगा कि आपको इसका क्या करना है, यहाँ पे Cartesian Product करना है बी यूनियन सी के साथ। तो आपका ए तो यहाँ पे क्या है, ए आपको लाना है यहाँ पे वन टू थ्री, और इसका क्रॉस प्रोडक्ट किसके साथ कराना है, थ्री फोर फाइव सिक्स के साथ, समझ में। अब एक को यहाँ पे लाओ और एक के तीर इसको मारो, एक का तीर इसको मारो, एक का तीर इसको मारो, एक का तीर इसको मारो, फिर टू को लाओ, फिर टू का थ्री के साथ ऐसे, फिर टू का फोर के साथ, फाइव के साथ, सिक्स के साथ, फिर क्या करो थ्री को लाओ, थ्री का थ्री के साथ, फोर के साथ, फाइव के साथ। अब आपको थोड़ी कहानी समझ में आई होगी भी Cartesian Product क्या होता है, बस ठीक है। अब उसको क्या करना है भाई, एक सेट लाओ और उसके अंदर डिनोट कर दो भाई, वन का थ्री के साथ एरो और वन का वन का फोर के साथ और वन का फाइव के साथ, वन का सिक्स के साथ। फिर यहाँ पे पकड़ो किसको, टू का, टू का थ्री के साथ एरो, टू का फाइव के साथ एरो, टू का सिक्स के साथ एरो, ठीक है। टू फाइव सिक्स और ये एक ये बच गया टू का फोर के साथ। इसी प्रकार यहाँ पे देखने पे देखिएगा कि थ्री का थ्री के साथ, थ्री का फोर के साथ और थ्री का फाइव के साथ और थ्री का सिक्स के साथ, ये ये आपका Cartesian Product आ गया भाई, ठीक है। तो ये आई होप आपको क्लियर हुई होगी कहानी, कैसे तीर मारना है ये सीख लो भाई, ठीक है, हाउ टू मेक तीर, ठीक है। चलिएगा, अब इसमें देखिएगा कि पहले हमने देखिए ए क्रॉस बी भी आपने निकाल लिया था पहले वाले में, और ए क्रॉस सी भी आपने निकाल लिया। अब दोनों को लिखना है और ए क्रॉस बी और यूनियन क्या करना है, ए क्रॉस सी, जो आपको घर पे करना है। इतना ही काम करा रहा है बस। आपने यूनियन तो लास्ट क्लास यानी जो पीछे के लेक्चर्स हुए थे उनमें पढ़ के आए हो, और यहाँ पे यूनियन तो आपको पता ही भी दोनों में आए, वो यूनियन है।